नमस्कार मित्रों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। तो तुला राशि वालों, जीवन में जब भी किस्मत और भाग्य दोनों खराब हो, आप थक गए हो, आप हार गए हो, तो चुपचाप हमारी आज की यह वीडियो देख लेना और हमारी कही गई बातों को अपने जीवन में उतार लेना, फिर आपका सोया हुआ भाग्य चुटकियों में चमक उठेगा। आज की वीडियो बनाने का उद्देश्य उन लोगों को हिम्मत देना है जो अपनी ज़िंदगी में हार मान चुके हैं, जिन्हें ऐसा लगता है कि मैं जीवन में कुछ नहीं कर पाऊँगा, दर दर की ठोकरें खाते हैं और हर तरफ से नकार दिए गए हैं। परंतु आज की वीडियो आपने शुरू से लेकर अंत तक देख ली तो हम आपको कुछ ऐसे काम बताएंगे जिन्हें करने से आपका सोया हुआ भाग्य पल भर में जाग उठेगा। बस थोड़ा सा समय देना होगा अपने अच्छे भविष्य के लिए, यकीन मानिए सब कुछ सही हो जाएगा। सबसे पहले अगर आप भी माता रानी के सच्चे भक्त हैं तो बिना देर करे वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखिएगा, आपके सारे बिगड़े काम संपन्न होंगे। तो आइए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहला काम वो क्या है जो हमारी सोई हुई किस्मत को जगाएगा? तो रोज़ सुबह उठकर सबसे पहले अपनी हथेलियों को देखें। रोज़ सुबह जब आप उठे तो सबसे पहले अपनी दोनों हथेलियों को कुछ क्षण देखकर चेहरे पर तीन से चार बार उसे फेरें। धर्म ग्रंथों के अनुसार हथेली के ऊपरी भाग में माँ लक्ष्मी, बीच में माँ सरस्वती और नीचे के भाग में भगवान विष्णु का स्थान होता है। इसलिए रोज सुबह उठते ही जो इंसान अपनी हथेलियों को देखता है, यकीन मानिए उसके जीवन में कभी भी दुर्भाग्य नहीं आता, कभी भी उसकी किस्मत और भाग्य खराब नहीं होते। और अगर आप भी बार-बार असफल हो रहे हैं तो ये नियम आपको रोज़ाना सुबह उठते से ही बना लेना चाहिए। आपकी ज़िंदगी में आप परिवर्तन अपनी आँखों से देखेंगे। दूसरे नंबर पर जो आपको काम करना है वो है पहली रोटी गौ माता को दे। भोजन के लिए बनाई जा रही रोटी में से पहली रोटी गाय को जरूर देनी चाहिए। धर्म ग्रंथों के अनुसार गाय में सभी देवताओं का निवास माना गया है। अगर आप प्रतिदिन गाय को पहली रोटी देते हैं तो ये सभी देवी देवताओं को आपका भोग लग जाता है, वे आपके ऊपर आशीर्वाद बरसाते हैं और आपकी हर मनोकामना को पूर्ण करते हैं। परंतु गलती क्या हो जाती है, जो भी घर की महिला रोटी बनाती है वो कई बार वो रोटी सभी सदस्यों की रोटी से बड़ी अलग बनाती है, क्योंकि उसे पता है ये तो गौ माता को देनी है। तो ऐसा भेदभाव आप न रखें, सभी सामान्य रहे, वो रोटी और सदस्यों की रोटी बिल्कुल सेम रखनी है और गौ माता को बड़े प्यार से पहली रोटी खिलानी है। तीसरे नंबर पर जो आपको काम करना है वो भी बड़ा शानदार है और ध्यान से आपको सुनना है। यकीन मानिए ये जो हम वीडियो बनाई है इसे पूरा देखेगा जो भी व्यक्ति, सोया हुआ भाग्य पुनः जाग जाएगा, ये बात आप हल्के में मत लीजिएगा। तो तीसरे नंबर पर जो काम आता है वो है चींटियों को प्रतिदिन या जब आपकी मर्जी हो आटा जरूर डालें। अगर आप चाहते हैं कि आपकी किस्मत कम समय में चमक जाए तो रोजाना चींटियों को शक्कर मिला हुआ आटा आपको डालना चाहिए। ऐसा करने से आपके पाप कर्मों का क्षय होता है और आपके पुण्य कर्म उदय होते हैं। यदि पुण्य कर्म आपकी मनोकामना पूर्ति में सहायक होते हैं, इसलिए जीवन में हमेशा दान पुण्य के काम करते रहने चाहिए और हमारे द्वारा चींटियों को आटा जरूर डाला जाना चाहिए, क्योंकि यही आपके भाग्य जो सोया हुआ है उसे सही करने में मदद करेगा। आगे वीडियो में और भी गंभीर और हैरान करने वाली बातें हम आपको बताएंगे, जिसका जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अब ज़िंदगी एक नया मोड़ लेने वाली है, जहाँ पर हमारे ऊपर जिम्मेदारियाँ होगी, जहाँ पर हमारे बहुत सारे काम होंगे और ऐसे में भी अगर हम दर दर की ठोकरें खाएंगे, अगर हमें भाग्य का साथ नहीं मिलेगा तो जीवन गाड़ी बहुत ही ज़्यादा गड़बड़ा जाएगी। तो चौथे नंबर पर अपने भाग्य को संवारने के लिए आपको जो काम करना है वो है देवताओं को फूल से सजाएं। घर में आपके देवी देवता तो स्थापित जरूर होंगे, आपको उन्हें फूलों से सजाना चाहिए। इस बात का ध्यान रखें कि फूल ताज़े हो। सच्चे मन से देवी देवताओं को फूल अर्पित करने से वे अवश्य ही प्रसन्न होते हैं। वह व्यक्ति के जीवन की हर परेशानी को दूर कर देते हैं। स्नान करने के बाद तोड़े गए फूल ही भगवान को चढ़ाना चाहिए, ऐसा नियम है। आप मार्केट से भी ला सकते हैं, परंतु फूल ताज़े लाइएगा। और जब आप भगवान के आसपास या उन्हें फूल चढ़ा रहे हैं तो मन में जो भाव है वो उनके प्रति रखिएगा, कहीं और मन को भटकने मत दीजिएगा। अगर आप भी अपने घर के देवी देवताओं को फूलों से सजाएंगे तो यकीन मानिए आप ज़िंदगी में बहुत बड़ा फल पाएंगे। अगले नंबर पर यानी पाँचवें नंबर पर जो आपको काम करना है, सुबह करें झाड़ू पोछा। दोस्तों, अगर आप भी किस्मत और भाग्य खराब लेकर बैठे हैं तो आपको अपने घर को हमेशा साफ और स्वच्छ तो रखना ही पड़ेगा।
रोज सुबह के समय झाड़ू पोछा करें, सूर्यास्त के बाद नहीं, इतना ध्यान रखें। ऐसा करने से आपके जीवन में माता लक्ष्मी आती है, उनका आशीर्वाद मिलता है और व्यक्ति को कभी भी आर्थिक हानि का सामना नहीं करना पड़ता। परंतु जो सूर्योदय के बाद ये सब करता है उसके जीवन मुसीबतें आ जाती है। धर्म ग्रंथों में भी लिखा गया है कि जो व्यक्ति सूर्यास्त के बाद झाड़ू पोछा करता है वहाँ पर देवी लक्ष्मी निवास नहीं करती, वहाँ से चली जाती है। इसलिए अगर आपको झाड़ू पोछा करना है तो सूर्योदय यानी सुबह सुबह आप कभी कर ले या सूर्योदय सूर्यास्त के पहले आप कभी भी कर ले, बस शाम के समय मत करिएगा, वरना ये चीज़ें दिक्कतें देती है और जीवन में तहस नहस मचाती है। अगले नंबर पर जो काम निकल कर आ रहा है वो और भी ज़्यादा ज़रूरी है और वो है मछलियों को आटे की गोलियां खिलाएं। अपने घर के आसपास ज़रूर आपके कोई तालाब होगा, झील होगी, नदी होगी, जहाँ बहुत सारी मछलियाँ होगी। आपको यहाँ रोज़ जा कर के आटे की गोलियाँ उन्हें खिलानी चाहिए। माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने का यह एक अचूक उपाय है और नियमित रूप से ऐसा जो करता है उसके जीवन में कभी किस्मत और भाग्य खराब नहीं होते। और अगर आपके जीवन में बार-बार असफलता मिल रही है, आपका काम बनने वाला होता है परंतु बिगड़ जाता है, तो आपको ज़रूरत है माता के आशीर्वाद की। इसलिए आपको अपने आसपास के किसी भी स्थल पर जा कर के चींटियों को आटा, मछलियों को आटे की गोलियां, इस सब कामों पर थोड़ा ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, क्योंकि ये आपके सोए हुए भाग्य को जगा सकते हैं और आपको बहुत कुछ दिला सकते हैं। अगले नंबर पर जो काम आता है वो है दोस्तों, अपने माता-पिता का आशीर्वाद आप लेते रहें। रोज़ जब भी घर घर से आप निकल रहे हैं तो उसके पहले अपने माता-पिता का और अपने घर के बड़े बुजुर्गों के पैर छूकर आशीर्वाद जरूर लें। ऐसा करने से आपकी कुंडली में स्थित सभी विपरीत ग्रह आपके अनुकूल हो जाते हैं और शुभ फल प्रदान करते हैं। देखिए कितनी प्यारी बात है कि जो ग्रह हमारे विपरीत थे, जो हमारा काम बिगाड़ने वाले थे, पूरी तैयारी में थे, हमारे माता-पिता के आशीर्वाद से वो हमारे अनुकूल हो गए। तो दो मिनट चरण स्पर्श करने में हमारा क्या ही जाता है। माता-पिता के आशीर्वाद से हमारे ऊपर आने वाला संकट भी टल जाता है और हमारे सोए हुए भाग्य में चार चांद लग जाते हैं। करके ज़रूर देखिएगा, आपको अंदर से सुकून की प्राप्ति होगी। अगले नंबर पर जो काम आता है दोस्तों वो है पीपल पर जल चढ़ाए। रोज सुबह स्नान करने के बाद पीपल के पेड़ पर एक लोटा जल जरूर चढ़ाए। अगर आप रोज़ाना ऐसा नहीं कर सकते तो शनिवार के दिन तो करें ही करें। पीपल में भगवान विष्णु का वास होता है और रोज़ ये उपाय करने से भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं और आपको शुभ फल प्रदान करते हैं। इस पेड़ का महत्व इस बात से जाना जाता है कि अर्जुन को गीता का उपदेश देते हुए भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं को पेड़ों में पीपल बताया था और आप इसके महत्व से वंचित नहीं रह सकते। अगर आपने इसके लिए कुछ कर दिया तो ये आपके लिए बहुत कुछ कर देगा। तो अगर जीवन में किस्मत और भाग्य दोनों खराब है तो हमारी ये बात हमेशा ध्यान रखिए कि पीपल के पेड़ पर जल चढ़ाना ही चढ़ाना है सुबह। अगर आपके आसपास है तो तो आप रोज़ ही चढ़ा सकते हैं, परंतु कहीं दूर है तो हफ्ते में एक दिन शनिवार के दिन ऐसा करिएगा, आपके पापों का भी क्षय होगा और आपके भाग्य की भी वृद्धि हो जाएगी। आइए अगले नंबर पर कौन सा काम है वो देख लेते हैं। घर पर कभी भी खाली हाथ नहीं आना चाहिए। बाहर से जब भी आप घर में प्रवेश करें, चाहे आप काम करके आ रहे हो, व्यापार करके आ रहे हो, बाहर गांव से आ रहे हो, तो घर में कभी भी खाली हाथ प्रवेश नहीं करना चाहिए। घर में हमेशा कुछ ना कुछ लेकर ही प्रवेश करें, चाहे वह पेड़ का पत्ता ही क्यों ना हो, परंतु खाली हाथ कभी ना आए। यह अशुभ संकेत होता है और जो ऐसा करता है वो ज़िंदगी में दिक्कतें पाता है। परंतु जो कुछ भी छोटा मोटा अपने बच्चों के लिए, अपनी पत्नी के लिए, अपने माता पिता के लिए लेकर आता है, चाहे वो एक चॉकलेट ही क्यों ना हो, वो जीवन में हमेशा भाग्य को संवारता है। साथ ही में अगला काम है, अंतिम काम है, अपने पत्नी व अपने बच्चों को हमेशा खुश रखें। जीवन में कई बार घर में तनाव होते हैं, अनजाने हम प्रताड़ित होते हैं, लेकिन याद रखें, पत्नी और बच्चों की आँख में कभी आंसू आपकी वजह से नहीं आने चाहिए, नहीं तो तरक्की के रास्ते बंद हो जाते हैं। अतः परिवार को खुश रखेंगे तो आप खुश रहेंगे, इतना ध्यान रखिएगा। तो तुला राशि वालों, आज की वीडियो में हमने बात करी जब किस्मत और भाग्य दोनों आपका साथ नहीं दे रहे हो तो हमारी आज की यह वीडियो देख लेना। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिख करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।